सो हे गाइज, आज हम इंस्टॉल करने वाले हैं hamaan का galaxy series का नाइन इंचेस का Android touch screen stereo Aura गाड़ी में। तो चलिए इसका इंस्टॉलेशन शुरू करते हैं। तो यहाँ पे बॉक्स के ऊपर जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है, वन ईयर की वारंटी के साथ ही आपको मिलेगा। और फीचर्स इसमें बहुत सारे मिलते हैं आपको, जैसे कि आपको all winner T three L processor मिलता है, एंड्रॉयड वर्जन दिया है इलेवन, और सी पी यू आपको मिलेगा octa core A fifty three processor, two G B का built in D D R three RAM है, थर्टी टू जी बी की इंटरनल मेमोरी है, I P S screen है गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शन के साथ, साथ में बिल्ट इन एफ एम और ब्लूटूथ भी आपको मिलेगा। और सबसे बढ़िया बात जो है इसमें आपको Wireless carplay और एंड्रॉयड ऑटो भी देखने को मिल जाएगा। बाकी कीमत है इसकी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, लेकिन मुझे ये मिला है लगभग सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में। और इसमें जो है कैमरा भी इंक्लूडेड है, साथ ही में मुझे इसका जो फ्रेम है तो वो भी मिला था। तो इंस्टॉलेशन के लिए जो है पुराना फ्रेम यहाँ से पहले निकाल लेते हैं। उसके बाद जो कंपनी फिटेड जो यहाँ पे आपको म्यूज़िक सिस्टम मिलता है तो वो निकाल लेते हैं। तो ये रहा कंपनी फिटेड म्यूज़िक सिस्टम। तो इसमें जो है कपलर टू कपलर फिटिंग होता है। नए वाले सिस्टम में भी हमें कोई भी वायर कट करनी नहीं पड़ती है, सारी की सारी जो है कपलर टू कपलर फिटिंग होती है। और हर एक कार के हिसाब से जो है इसकी फ्रेम आती है। तो सबसे पहले जो है इसके फ्रेम में हम चेंजेस करेंगे। तो ये रही पुरानी वाली फ्रेम। ओरा में जो है आपको दो टाइप्स की फ्रेम मिलेगी, एक मैट ब्लैक फिनिश में और एक पियानो ब्लैक फिनिश में। तो मैंने पियानो ब्लैक फिनिश वाली ही ली है, थोड़ी सी महंगी पड़ती है लेकिन टॉप मॉडल के जैसी ही दिखाई देती है। तो ये जो साइड का एरिया है वो पुराने वाली फ्रेम से ही निकाला जाता है, जो कि आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के आसपास लगा होता है। तो इसे निकाल के नई वाली जो फ्रेम है आपके एंड्रॉयड की फ्रेम, तो उसमें इसे फिक्स कर दिया जाता है। अभी यहाँ पे जो है कैमरा की वायरिंग चल रही है। तो कैमरा की यहाँ पे जो केबल है वो निकलेगी हमारे टच स्क्रीन के हेड यूनिट से, और वो पीछे की तरफ जाते हुए निकलेगी हमारे बूट स्पेस में, और वो हम कनेक्ट कर देंगे सीधा इसके रियर कैमरा में। इसके अलावा कैमरा के लिए हमको पावर सप्लाई की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो वो हम लेने वाले हैं गाड़ी के टेल लैम्प से। तो फ़िलहाल आप जो केबल देख रहे हैं ये आ चुकी है हमारे एंड्रॉयड स्टीरियो के हेड यूनिट से। इसके बाद जो है पावर सप्लाई भी कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमारे पास एक जी पी एस एंटीना भी है जिसके अंदर मैग्नेट लगा हुआ है, तो ये ए पिलर के ऊपर आराम से चिपक जाता है। तो मैंने इसको यहीं पे फिक्स करने को बोल दिया। तो इसमें जो है कोई भी वायर कट नहीं होता है, क्योंकि अगर आप वायर कट करोगे तो आपके गाड़ी की जो वारंटी है वो चली जाएगी। तो यहाँ पे जो है ये लोग थोड़ी सी वायर छील देते हैं लेकिन उसको कट नहीं करते हैं, और यहीं से जो है इसके रियर पार्किंग कैमरा को पावर सप्लाई दिया जाता है। तो यहाँ पे लगा है इसका जी पी एस एंटीना और ये है इसका ब्लूटूथ माइक कॉलिंग के लिए।
साथ ही में यहाँ पे जो रियर पार्किंग कैमरा की पूरी वायरिंग है वो पूरी हो चुकी है। अभी जो है रियर पार्किंग कैमरा लगाना बाकी है, लेकिन उससे पहले जो है हमारा एंड्रॉयड हेड यूनिट का जो फ्रेम है वो तैयार हो चुका है। तो सबसे पहले जो है हेड यूनिट कार में लगेगा और उसके बाद ही हम कैमरा को लगाएंगे। तो इसकी जो फिटमेंट है वो हो चुकी है। तो ये रहा एंड्रॉयड हेड यूनिट। तो यहाँ पे जो इसे स्क्रू से टाइट करेंगे। ये नया वाला फ्रेम है, ग्लॉसी पियानो ब्लैक फिनिश में ये आपको मिलेगा और सारी जो वायरिंग है वो कपलर टू कपलर में होती है। एंड्रॉयड हेड यूनिट के साथ जो है ऐसा एक कपलर आपको मिलता है जो कार के ओरिजिनल वायरिंग के साथ इस तरह से कनेक्ट हो जाता है। इसके अलावा कार के ऊपर जो माइक्रोफोन एंटीना लगा है जो कि एफ एम का सिग्नल पकड़ने के लिए होता है, तो उसके लिए भी यहाँ पे एक कपलर अवेलेबल है। तो वो इसे अभी कनेक्ट कर रहे हैं, जिसके बाद जो है आपका ऊपर का एंटीना इस एंड्रॉयड के हेड यूनिट से कनेक्ट हो जाएगा। जी पी एस बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मिलता नहीं है, तो उसके लिए जो है हमने ए पिलर के अंदर वो जी पी एस फिक्स करवा दिया है। इसके अलावा एक यू एस बी पोर्ट भी होता है जो कि हमें मिलेगा इस ग्लव बॉक्स के अंदर। हालांकि दो यू एस बी पोर्ट्स होते हैं, लेकिन मुझे जो है इसके जो ओरिजिनल यू एस बी पोर्ट दिए हैं गियर बॉक्स के सामने, तो वो भी मुझे ऑन रखने थे। तो इन लोगों ने जो है एक ही यू एस बी पोर्ट जो है मुझे ग्लव बॉक्स के अंदर दिया और दूसरे जो है मेरे कंपनी फिटेड ऑन है। बाकी कपलर टू कपलर फिटिंग होती है सारी, कोई भी वायर कट यहाँ सामने की तरफ नहीं होती है। सारे वायर जो है ऑलमोस्ट कनेक्ट हो चुके हैं। स्टीरियो है वो फिट हो चुका है और फ़िलहाल जो है ये लोग यहाँ पे कर रहे हैं स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल को कॉन्फ़िगर। तो इन्हें कॉन्फ़िगर करने के बाद जो है स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल काम करना शुरू कर देंगे। तो ये आप देख सकते हो, आप यहाँ से वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज़ कर सकते हो, सोर्स चेंज कर सकते हो, म्यूट कर सकते हो और बाकी के जो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स है वो सारे के सारे आपके काम करना शुरू कर देंगे। चलिए अब बढ़ते हैं इसके कैमरा की तरफ। तो कैमरा जो है मुझे मिला था hamaan के स्टीरियो के साथ, लेकिन उसमें जो है क्लियरिटी कुछ खास थी नहीं, तो मैंने ये दूसरा वाला कैमरा लिया जो कि है ब्लॉपंक्ट का D H zero four series का, और ये जो है डोम कैमरा है तो नंबर प्लेट के ऊपर की तरफ लगेगा, जो कि काफ़ी अच्छा भी दिखाई देगा क्योंकि टॉप मॉडल में जो है ऐसा ही कैमरा आपको मिल जाता है और इसकी क्लियरिटी जो है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पे जो है पूरी वायरिंग कैमरा की भी हो चुकी है। तो हमारा जो स्टीरियो है वो पूरी तरह से फिट हो चुका है। ऊपर की पन्नी हटा लेते हैं और यहाँ पे जो इसे ऑन होने के लिए टाइम लगता है तो वो आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट थर्टी सेकेंड्स का जो टाइम है ये पूरा बूट होने में लेता है। लेकिन इसी बीच अगर आप रिवर्स गियर डालते हो तो वो इमीडिएटली ऑन हो जाता है, मतलब आपका रिवर्स कैमरा जो है वो थर्टी सेकेंड्स नहीं लेता है, वो दस सेकेंड के अंदर ही आपका, जैसे ही आप गाड़ी स्टार्ट करते हो और रिवर्स गियर डालते हो तो आपका जो बैक कैमरा है वो इमीडिएटली स्टार्ट हो जाता है। बाकी जो है एंड्रॉयड स्टीरियो को स्टार्ट होने में थर्टी सेकेंड्स लगते हैं, तो उतना पेशेंस आपको रखना पड़ेगा क्योंकि टी थ्री एल processor है और सिर्फ दो ही जी बी का रैम इसमें है। क्लियरिटी जो है काफ़ी अच्छी है।
तो फ़िलहाल जो है इस सिस्टम को यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट वन मंथ हो चुका है। हालांकि ये लॉन्ग टर्म रिव्यू तो नहीं है, लेकिन मुझे सिस्टम के साथ क्या क्या मिला था और मैं इस सिस्टम के साथ खुश हूँ या नहीं, ये मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह का जो है कुछ इंटरफेस आपको मिल जाता है, जहाँ पे नेविगेशन, ब्लूटूथ और म्यूज़िक, वीडियो बहुत सारी चीज़ें दी है। तो ये आप देख सकते हो, फाइल मैनेजर वगैरह। तो ये जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है इन्हें ऐड भी कर सकते हो, यहाँ से आप जो चाहे वो रख सकते हो। बाकी यहाँ से जो है आप म्यूज़िक प्ले कर सकते हो। यहाँ से आपको पूरे मेन्यूज़ दिखाई देंगे। तो इसमें थीम है, ब्लूटूथ है, मैप्स है, कार बी टी लिंक है, म्यूज़िक है, प्ले स्टोर है, क्रोम है, फाइल मैनेजर, यूट्यूब वीडियोज़ वगैरह। स्टीयरिंग व्हील आप यहाँ से जो है इसमें कॉन्फ़िगर कर सकते हो। रेडियो है, गूगल है, इक्वलाइज़र है, सेटिंग्स है, नीचे बूट एनिमेशन है, टी लिंक का ऑप्शन है जो कि काम में आएगा वायरलेसली जब आप एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले कनेक्ट करते हो उस वक्त। तो ये जो पूरा इंटरफेस है वो आप चेंज भी कर सकते हो। इसमें दो तीन इंटरफेस और है जिन्हें आप चाहो तो बदल सकते हो। तो उसके लिए आपको थीम में जाना पड़ेगा और यहाँ पे जो है ऑफलाइन में इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो ये दो तीन ऑप्शंस जो है वो आपको मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आपको ये ऑप्शन पसंद है तो आपको सिर्फ यूज़ के ऊपर क्लिक करना है और आपका ये ऑप्शन यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो फिलहाल जो है मुझे ये वाला इंटरफेस ज़्यादा अच्छा लगा तो मैं यही यूज़ कर रहा हूँ। ये जो है ये हेड यूनिट है, उसके बाद ये फ्रेम मुझे इसके साथ मिला, ये ग्लास ब्लैक फिनिश में है। जी पी एस जो है वो उस पिलर के अंदर फिट है, तो ऊपर की तरफ आप भी मत बिठाना क्योंकि वो वहाँ पे चिपका देते हैं, बाद में वो निकल जाता है धूप की वजह से और वो ख़राब भी दिखता है वहाँ पे। इसके अलावा नीचे की तरफ जो पोर्ट्स आपको मिलते हैं ये वाले, यहाँ पे टाइप सी ट्वेल्व वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट है और यू एस बी सॉकेट है। तो ये मुझे ऑन रखने थे तो मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हो, जब भी मैं आगे की लाइट ऑन करता हूँ तो इसमें जो है लाइट जलने लगती है, मतलब ये वाले जो पोर्ट्स हैं ये ऑन है। मैंने खुद जो है यहाँ से मोबाइल चार्ज किया है और वो होता है। लेकिन यहाँ पे जो है कोई भी अगर आप पेन ड्राइव कनेक्ट करते हो तो वो यहाँ पे डिटेक्ट नहीं होता है। अगर आपको पेन ड्राइव सिस्टम के साथ कनेक्ट करना है या फिर कोई फाइल अगर इसके अंदर ट्रांसफ़र करनी है तो उसके लिए जो है ग्लव बॉक्स के अंदर आपको एक अलग सा यू एस बी मिल जाता है और वो ये वाला है। हालांकि यहाँ पे जो है आपको दो यू एस बी मिलते हैं, लेकिन मुझे जो है ये कंपनी फिटेड वाले ऑन रखने थे तो उन्होंने क्या किया कि ये वाले पोर्ट सारे ऑन रखे और यहाँ पे जो है मुझे सिर्फ एक ही यू एस बी पोर्ट दिया। तो यहाँ से जो है मैं अपना पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकता हूँ। बाकी जो इसका टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा है, मुझे कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं लगी। ब्लूटूथ के थ्रू कॉलिंग करने के लिए कंपनी ने जो माइक दिया था वो लगा है यहाँ पे ऊपर की तरफ, लेकिन ये जो माइक है ये इस सिस्टम से कनेक्टेड नहीं है। सिस्टम के साथ जो है मुझे अलग से माइक मिला है, तो ये आप देख सकते हो। तो फिलहाल जो है ये सिस्टम काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। इसके वीडियो की जो क्लियरिटी वगैरह है वो मैं जल्द ही लेके आऊँगा आपके लिए। कोई भी लैग या फिर हैंग मुझे इस सिस्टम के अंदर दिखाई नहीं दिया अभी तक।
रियर पार्किंग कैमरा की क्लियरिटी भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हो, इस टाइप की जो है आपको रियर पार्किंग कैमरा की क्लियरिटी मिल जाती है ब्लॉपंक्ट के कैमरा के साथ। तो काफ़ी अच्छी जो है क्लियरिटी मिलती है। तो इस स्टीरियो के ड्रॉबैक की अगर बात करें तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे इसमें यही लगा कि जब भी गाड़ी के अंदर बहुत सारी धूप आती है तो इसमें क्या होता है कि अंदर की जो चीज़ें हैं वो ठीक से दिखाई नहीं देती है। मतलब इसका जो ब्राइटनेस है वो एक लिमिट तक ही है। पीछे आप देख सकते हो सी एन जी का जो गाड़ी का स्टिकर है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ ही में ये जो सीट है तो सीट भी गाड़ी की इसमें दिखाई दे रही है क्लियरली। तो ऐसे में क्या होता है कि इसका जो क्लियरिटी है स्क्रीन की तो वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं दिखती। अभी आप देख सकते हो मेरा जो हाथ है तो वो भी आप स्क्रीन के अंदर देख सकते हो। तो यही एक ड्रॉबैक मुझे लगा। तो इसके लिए ऑप्शन क्या है कि आपकी जो गाड़ी है तो उसमें एक तो सनशेड लगे होने चाहिए या फिर आपके जो शीशे हैं वो काले आप कर सकते हो, जो कि अलाउड नहीं है आर टी ओ के हिसाब से, जो है ट्वेंटी परसेंट तक आप कर सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा जो है आप नहीं कर सकते। तो यही एक ड्रॉबैक मुझे लगा है। जब भी मैं दोपहर को गाड़ी लेके बाहर निकलता हूँ तो स्क्रीन जो है मुझे कुछ ज़्यादा क्लियर दिखाई नहीं देती अगर मैं कोई वीडियो प्ले करता हूँ। बाकी पहले वाला जो ओ ई एम यूनिट था उससे तो ये बेटर ही है, बहुत सारी चीज़ें ये ऑफ़र करता है। इसके अलावा इसका जो लॉन्ग टर्म रिव्यू है वो भी मैं जल्द ही आपके लिए लेके आऊँगा। तो अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। Thanks for watching the video.